Hello Friends, मैं हूँ Mudita और आप सभी का स्वागत है Mudita IS Warriors में जैसा कि आप सबको पता चल चुका है कि UPSC Prelims की Date Declare हो गई है अब New Date 4th of October 2020 को UPSC का Prelims Exam Conduct कराया जाएगा जैसे ही ये Date Declare हुई, Students के मन में कई सारे सवाल और क्योरीज आना शुरू हो गए कि हमें कितना Current Affair करना चाहिए, चार महीने में Prelims कैसे क्वालिफाई करें, कहां से मॉक टेस्ट दें और बहुत सारे Questions और Qures तो इस वीडियो में आपको नई Strategy और साथ में सारे ही सवालों को जवाब देने का प्रयास किया जाएगा फिर भी अगर आपके मन में कोई केवरी रह जाती है तो आप comment box में जरूर पूछें सबसे पहले आपने कल ये देख लिया होगा कि UPSC की साइट पे नियू कैलेंडर अपलोड कर दिया गया है जिसमें ये बताया है कि UPSC का Prelims का exam 4th of October को होगा और मेंस का भी बता दिया गया है कि 8 जनवरी को मेंस स्टार्ट होंगे मतलब Prelims और मेंस के बीच में बहुत जादा समय नहीं है October के बाद फिर November, December बचेगा सिफ मेंस के लिए तो अब देखते हैं कि आपको क्या plan और क्या strategy फॉलो करनी चाहिए सबसे पहले मैं अगर आपको बताओं कि आपके पास कितने दिन बचे हैं तो आप day count इस तरीके से देख सकते हैं कि मैंने इस तरीके से days को arrange किया है आप बोलंगे कि June में 15 days क्यों रखे हैं आज कितनी तारिक है आज है 6th of June मैंने स्टार्टिंग के 14 तारिक का जून का टाइम है वह इसलिए छोड़ दिया है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स उन्हें अपना माइंड को री प्रोग्राम करना पड़ेगा कई लोग अपनी जो रेगुलर स्टेडी थी उसको सही से नहीं कर रहे थे या आप आज डेट डिक्लियर होई है और कल से 10 घंटे नहीं पड़ सकते बच्चों को एक नई स्टेडी बनानी पड़ती है उसे फॉलो करना पड़ता है माइंड सेट बनाना पड़ता है और फिर एक हफते की प्रेक्टिस के बाद आप कंटिन्यू अपनी स्टेडी को सेवन टू एट आर्र तक ले जा सकते हैं तो मैंने वो टाइम दिया है कि जि चलाई में 31 अगस्त में 31 और सेक्टेंबर में 30 इसके बाद 4 ओक्टूबर को एक्जाम है तो ओक्टूबर के 3 दिन काउंट इसलिए कि एक्जाम से पहले के 2-3 दिन होते है वो आपको माइंड काम करने का रिलैक्स करने का होता है उस वक्त आप नहीं पढ़ सकते हैं तो हमा जो strategy होगी वो भी different होगी सबसे पहले हम बात करते हैं उन students की जो who prepared well जिन्होंने दो attempt तीन attempt दे चुके हैं और जो अच्छे से prepared हैं जिनका static part बहुत अच्छे से prepared हैं जिन्हें UPSC का पूरा pattern वो समझ चुके हैं UPSC का खेल समझ चुके हैं किस तरीके से उन्हें deal करना है वो पता है उनको मैंने रखा है S1 के टेगरी में ठीक है दूसरा है not complete slavers वो बच्चे हैं जिनका पहला या दूसरा attempt है और उन्होंने अभी तक अपना GS का slavers ही complete नहीं किया है अगर बोल रही हूं तो मैं उसे pretty का slavers नहीं बोल रही हूं मैं mains का slavers बोल रही हूं क्योंकि कोई भी अगर UPSC का serious aspirant है तो वो prelims का slavers नहीं मैं mains का slavers को consider करता है तो मैं mains की slavers की ही बात कर रही हूं तो उसने slavers ही नहीं complete किया और थर्ड कटेग्री में वो बच्चे रखे गए चाहे हैं आप S1, S2, S3 किसी के भी student हो स्टूरेंट इसको मैंने एक टेबल की फॉर्म में अरेंच किया है सबसे पहले स्टूरेंट फिर S2, S3 क्या है मैंने पिसली स्लाइड में आपको बता दिया है के टेग्री वाइस स्टूरेंट सबसे पहले हम बात करते हैं स्टूरेंट की जिनने अच्छे सा इनका स्टाटिक क्लियर है और जिनका प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही थी और यह बीच में हो सकता है कोई ड क्या है में जो आपको और अप्शनल को बहुत अच्छे से कंप्लिट करना है क्योंकि मेंस के लिए आप देखिन के दो महिने का टाइम में बहुत ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा और वहां पे सारे बच्चे जीएस कर रहे होंगे तो आपको अगर दूसरों से अलग दिखन में बहुत अच्छे से प्रिपेर कर लेना चाहिए इसके साथ जैसे से जून का टाइम खतम होता है इस में अप्य प्रिपेर कर लें देली आपको एपने से जुदा हो एक अंसर भी लिखना है साथ साथ जो करन टेवह अ नुआफेपर हर किसी को पढ़ना है जब तक जानते हैं कि कौन कौन सा GS का पढ़ना चाहिए और कहां से पढ़ना चाहिए तो अगर यह पहले से दो तिन इस अटेंप दे चुके हैं तो इनका अच्छे से होगा उने सिर्फ रिवीजन करना है तो GS पार्ट का रिवीजन करना है और डेली दो अंसर राइटिंग करनी है एक अप्शनल के लिए करनी है और एक GS के इससे आपकी GS की भी रिवीजन होगी और ऑप्शनल की भी रिवीजन होगी और कॉन्फिदेंस गेन होगा थर्ड इनको क्या करना है कि जो लास्ट के थर्टी डेज होंगे यानि जो सेक्टेंबर का मंत होगा उसमें डेली केवल और के सेवंटी तो एक्टी परजन करन्ट और कोशन साते हैं तो इनको करन्ट करना इस्टाटिक तो आपका अच्छा ही होगा तो आपको करन्ट करना है वह भी 1.5 यह का वैसे अगर पूछे तो एक साल का करेंट अफ्यर करके जाना होता है क्योंकि इस बार प्रिलिम्स लेट हो है तो एप्रिल 2019 से अक्टूबर 2020 तक का देड़ साल का करन्ट अफ्यर बहुत अच्छे से करना है साथ ही आप सेफ जोन में रहना चाहते हैं तो आपको दो साल का करन्ट अफ्यर करना चाहिए और जो बचा हुआ पार्ट है वह मौक टेस्ट से कवर हो जाता है तो इस तरीक पार्ट तो सेम रहने वाला है सबके लिए तो करन्ट पार्ट की रिवीजन इनके लिए जादा इफेक्टिव होगी फिर बात करते हैं हम एस्टू स्टूडेंट्स की वह स्टूडेंट्स जो अभी स्लेवर्स कंप्लिट नहीं कर पाए है किसी वज़े से उनका स्लेवर्स पूरा नहीं हुआ था या क्लासिस बंद हो गई थी या कोचिंग नहीं जा पा रहे थे या कोई भी कंडिशन बोल सकते कहीं फस गए थे तो उनके लिए क्या है सबसे पहले उनको करना चाहिए अपना जीए स्लेवर्स कंप्लिट करना है कुछ भी आपका स्लेवर्स जो डियें अकffen डियर दोनो में किसी एक यह बहुत अपेरिंग कोरने चाहिए सिंगी तो कि को दोतों में गलनेगे यहां और सी तुत मौक नहीं करते हैं शुकि वहां में ळाजीते कि आप सीथा मेंति में Jaw अब्यक्त करते हैं कि वो जाद़ पश्चाबरने करना थी स्ट्राइ्व यह। वाले स्टुडेंट्स को तो क्या होता है कि अप वोके करन्ट उसका करना का नहींन प्रक्राइड होगी इस साल सीरियस नहीं तो उनके लिए भी यह अच्छी अपोर्चनटी है कि वह इस साल ही एक्जाम को क्रैक कर सकते हैं कैसे सबसे पहले आपको क्विक कवर करना है अपना जीएस का स्लेवस थर्टी टू फॉर्टी डेस वह आप कैसे करेंगे तो आपको अगर आप सीधे स्टेंडर बुक लेके बैठ जाएंगे पढ़ने के लिए तो आप नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप पूरी बुक रीड कर आपको वीडियोस देखनी है पॉलिटी हिस्ट्री मौंडन हिस्ट्री दस तिन में ऐसे पाई जो में निसुम्याइट तो नहीं ayam sira करना है और ईंको वीडियो से कंप्लिट करना है उसके बाद जाके बोक करनी है तो आपको जल्दी समझ में आएगा इसके बाद करना है जैसे आपका जीस का पार्ट कम्पीट रहते हैं अब आपको करना है प्रेक्टिस प्रिवियस एयर प्रिलिम्स पेपर आपको सीधा मॉक टेस्ट लगाने नहीं जाना आपको यूपी एसी के ही 10 से 15 साल के जो प मत जाएंगे कि किस पार्ट को करना चाहिए और किस पार्ट को छोड़ना चाहिए इसके साथ आपको भी एक अंसर लिखना चाहिए चाहे वो करन्ट का हो चाहे वो जीएस का हो जो भी टॉपिक पढ़ें उसको लिखके देखें इससे क्या होगा कि आपको करन्ट और जीएस किसका करना है रिवीजन आपको current affair करना है और mock test देते वक्त अपना mock test analyze करें और जैसे ही आपको जिस पार्ट में समझ में आए कि आप वीक हैं या जहां पर अंसर नहीं दे पारें जहां पर अटक रहें स्टाटिक के जिस पार्ट पर उस स्टाटिक के पार्ट को तुरंत जाके बुक से पढ़ें वीडियो से समझें और उसके शॉट नोट बना लेकि रिवीज जब एक्जाम देने जाना होगा तो वह शॉट नोट ही आपके काम आएगा इस तरीके से आप किसी भी कटेगरी के student ह आप UPSC को सिर्फ इन बचे वे चार महीने में क्रैक कर सकते हैं और मेंस में भी अपने आपको बूस्ट कर सकते हैं इन चार महीने का यूटिलाइजेशन करके इसके बाद आपकी प्रेक्टिस में और जादा बूस्टिंग मिल सकती है आप हमारे चैनल मुधिताइस वारियर इस पर विजिट करें इस पर यूपीस के लिए बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियो जाते हैं साथ ही साथ पॉलिटी मॉडन हिस्ट्री का अच्छा खासा कंटेंट दिया जाता है और साथ ही साथ इस पर करन्ट अफेयर भी कराया जाएगा यह वीडियो है आप इसको जरूर इसमें यह बताएगे कि आप 30 मतलब एक बार में तीन से चार गंटे अगर पढ़ना चाहते हैं तो पूरा फोकस स्टडी कैसे कर सकते हैं अपना कंसेंट्रेशन कैसे बढ़ा सकते हैं तो आप सर्च कर सकते हैं इसके साथ ही यूपीसी हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए मोटिवेशनल वीडियों हैं और भी कई सारे पॉलिटी और मॉडरन हिस्ट्री के वीडियों जिन्हें आप देख सकते हैं आप सभी को बैस्ट अफ लग आप चाहिए किसी भी केटेगरी के स्टूडेंट हो आई होब यू आल भी क्रैक क्रैक यूपीसी सीसी ट्वेंटी ट देख नेकले थैंक यू सो मच